हेलो दोस्तों, नोटिफाई Knowledge में आपका स्वागत है। और फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP Scholarship 2023-24 के बारे में। फ्रेंड, अगर आप लोग जनरल ओबीसी माइनॉरिटी कास्ट से बिलोंग करते होंगे, चाहे फ्रेश होंगे चाहे रिन्यू होंगे, किसी भी कोर्स में आप लोग जो है अपना एडमिशन कराए होंगे, तो आप सभी छात्रों के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट है। आज से जो है करेक्शन विंडो ओपन किया जाएगा और करेक्शन विंडो जब ओपन होगा, किनको जो है यहाँ पे मौका मिलेगा, किन छात्रों की छात्रवृत्ति आएगी, इसके बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन वीडियो में बताया जाएगा। इसके अलावा सेकंड इंस्टॉलमेंट का पैसा जो है कब तक आप लोग के अकाउंट में आ जाएगा, इसके बारे में भी आपको बताया जाएगा। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन वीडियो में आपको मिल जाएगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, अगर आप लोग नए होंगे या फिर मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड, यहाँ पे आप लोग जो है एक नंबर पे देख पा रहे होंगे लिखा हुआ है कि छात्रों के स्तर से आवेदन को सही करना, यानी कि करेक्शन पोर्टल जो है आप लोग के एंड से करना। यहाँ पे डेट जो है मेंशन किया गया है 15 जुलाई से लेकर 24 जुलाई 2024 तक, यानी कि जो करेक्शन विंडो ओपन किया जाएगा आज से, यानी कि 15 जुलाई से करेक्शन विंडो ओपन किया जाएगा और जो करेक्शन विंडो ओपन रहेगा 24 जुलाई 2024 तक। इस बीच जो भी कैंडिडेट अपने फॉर्म में करेक्शन करेंगे उन सभी छात्रों को जो है अपनी हार्ड कॉपी के साथ साथ जो भी यहाँ पे डॉक्यूमेंट की रिक्वायर्ड होगा 30 जुलाई 2024 तक अपने कॉलेज में जमा करा के उसको फॉरवर्ड करा लेना है। उसके बाद जो है समाज कल्याण विभाग जो है अपना काम करेगा, आपके मतलब फॉर्म को जांच करेगा। अगर आपके फॉर्म को सही पाया जाता है, आपके फॉर्म को वेरीफाइड किया जाता है, उन सभी छात्रों की छात्रवृत्ति जो है 30 अगस्त या तो उससे पहले पहले आप लोग आप लोग के अकाउंट में आ जाएगी, ठीक है ना। तो ये तो पूरा का पूरा टाइम टेबल है जो आज से जो है करेक्शन विंडो ओपन किया जा रहा है। अब यहाँ पे करेक्शन जो है किनको करने का मौका मिलेगा और किनकी छात्रवृत्ति आएगी, इसके बारे में आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड, जैसा कि आप लोग को पता है आज से जो है यहाँ पे करेक्शन विंडो ओपन किया जाएगा और मैं आपको यहाँ पे बता दूं करेक्शन विंडो ओपन होगा तो सभी छात्रों के यहाँ पे मौका नहीं मिलने वाला, ठीक है ना। आप सभी छात्रों में किन छात्रों को मौका मिलने वाला है इसके बारे में आपको बताता हूँ। देखिए, सबसे पहले तो आपको ये जानकारी दे दूं, यहाँ पे ओनली जो है जनरल ओबीसी माइनॉरिटी वाले छात्रों के लिए करेक्शन विंडो ओपन किया जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड, अगर आप लोग जो है एससी और एसटी कास्ट से बिलोंग करते हैं तो आप लोग के लिए अभी फिलहाल कोई भी यहाँ पे समाज कल्याण विभाग के द्वारा नोटिस नहीं जारी किया गया है, न तो आप लोग के लिए यहाँ पे करेक्शन विंडो ओपन किया जाएगा, ठीक है ना। आप लोग के लिए यहाँ पे लास्ट डेट जो यानी कि फॉर्म भरने का लास्ट डेट भी सबसे मतलब यहाँ पे बाद में था, यानी कि देखिए सबसे पहले जो यहाँ पे फॉर्म भरने का पोर्टल जो है यहाँ पे क्लोज किया गया था, ये ओबीसी जनरल माइनॉरिटी वाले छात्रों के लिए किया गया था, ठीक है ना। और सबसे लास्ट तक आप लोग के फॉर्म को भरने का मौका दिया गया था और उसके बावजूद भी आप लोग को जो एक बार और यहाँ पे करेक्शन मतलब करेक्शन करने का मौका दिया गया था, ठीक है ना। अब यहाँ पे आप लोग के पास कुछ ज्यादा ही यहाँ पे मौका दिया गया था, तो जितने भी एससी और एसटी वाले कैंडिडेट है, अगर आपके करेंट स्टेटस में नॉट इंक्लूडेड इन डिमांड वाला रीजन शो करा तो आपको अब मौका नहीं मिलने वाला है। आप लोग जो है उम्मीद अपनी छोड़ दीजिए, ठीक है ना। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका यहाँ पे ट्रांजेक्शन फेल्ड हो चुका है, देखिए उनको भी यहाँ पे मौका नहीं मिलने वाला, ठीक है ना। अगर आप लोग की बात अगर समाज कल्याण विभाग या फिर गवर्नमेंट के पास पहुंचती है, ठीक है ना, अगर उनको लगता है कि एससी और एसटी वाले छात्रों को भी यहाँ पे लास्ट मौका देना चाहिए जिनका यहाँ पे ट्रांजेक्शन फेल्ड हो चुका है, ठीक है ना, तो हो सकता है उन्हीं के पास सब कुछ सब कुछ है करने के लिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए फिलहाल अभी एससी और एसटी वाले छात्रों के लिए कुछ भी यहाँ पे ऑप्शन नहीं है ना, तो उनको मौका मिलेगा। कुछ भी अगर यहाँ पे मतलब नोटिस आता है, कुछ भी यहाँ पे गवर्नमेंट के द्वारा कहा जाता है तो आपको चैनल के माध्यम से बता दिया, ठीक है ना। तो फिलहाल यहाँ पे एससी और एसटी वाले के पास जो है एक परसेंटेज का मौका है कि उनको आप दोबारा यहाँ पे मतलब करेक्शन विंडो ओपन हो और दोबारा इनको जो है यहाँ पे स्कॉलरशिप का पैसा मिले, ठीक है ना। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं ओबीसी, जनरल और माइनॉरिटी वाले छात्रों के लिए। देखिए ओबीसी, जनरल, माइनॉरिटी वाले छात्रों में ओनली उन्हीं छात्रों का यहाँ पे करेक्शन पोर्टल ओपन किया जाएगा जिनका यहाँ पे रिजल्ट जो है डिक्लेयर नहीं किया गया था जब करेक्शन विंडो यहाँ पे ओपन किया गया था, ठीक है ना। और उन छात्रों का किया जाएगा जिनका यहाँ पे कॉलेज, ठीक है ना। जैसे कि फ्रेंड आप लोग को पता है कि आप लोग के फॉर्म को कॉलेज फॉरवर्ड करता है और अपने एंड से आप लोग का जो है गत वर्ष का मार्क या फिर आपने कितना पर, मतलब मार्क पाया है उसको भी कॉलेज अपने एंड से भरता है। तो अगर आपके फॉर्म को फॉरवर्ड करते समय कॉलेज यहाँ पे कुछ मिस्टेक कर दिया था तो आप लोग के फॉर्म को यहाँ पे सुधार करने का मौका दिया जाएगा, ठीक है ना। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके करेंट स्टेटस में ब्लॉक्ड शो कर रहा था और ये कैंडिडेट बहुत ज्यादा परेशान हो रहे थे कि सर हमको जो है मौका मिलेगा फिर नहीं मिलेगा। मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको यहाँ पे बता दिया था कि जितने भी ब्लॉक्ड वाले कैंडिडेट हैं, अगर आपका ब्लॉक्ड किया गया है इस रीजन से कि आपका जो है मतलब ग्रेजुएशन में 55% से कम है, ठीक है ना, यानी कि आपका जो है प्रीवियस ईयर के मार्क को देख के ब्लॉक्ड किया गया है, तो उस कंडीशन में आपको जो है सुधार करने का मौका नहीं दिया जाएगा। बट अगर आपके फॉर्म को ब्लॉक्ड किया गया है इस वजह से कि आपका जो है enrolment number mark not match with university uploaded data है, तो उनको जो है सुधार करने का मौका दिया जाएगा। अगर आपका UP board, CBSE board number not match वाला रीजन शो कर रहा है तो उनको भी यहाँ पे सुधार करने का मौका दिया जाएगा। और जिनका यहाँ पे मार्क या फिर मतलब मार्क मतलब यहाँ पे आ, मतलब सही नहीं फिल हुआ है या फिर जिनका इनरोलमेंट नंबर मतलब यहाँ पे मिसमैच शो कर रहा है, उन सभी छात्रों को जो है यहाँ पे करेक्शन करने का ऑप्शन दिया जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे ब्लॉक्ड वाले कैंडिडेट के बारे में मैंने आपको बता दिया है। जिनका यहाँ पे पेंडिंग शो कर रहा है, बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका यहाँ पे पेंडिंग शो कर रहा है, तो पेंडिंग वाले कैंडिडेट जो है अपने कॉलेज में सबसे पहले विजिट करेंगे। हो सकता है कि दोबारा आप लोग के फॉर्म को यहाँ पे फॉरवर्ड किया जाए तो कॉलेज वाले आपको सब कुछ बताएंगे, ठीक है ना। तो पेंडिंग वाले कैंडिडेट बिल्कुल परेशान ना हो, उनका हो सकता है करेक्शन विंडो ओपन करने का ऑप्शन न दिया जाए, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपको जो है अपने कॉलेज में यहाँ पे विजिट करना है। बाकी फ्रेंड जितने भी कैंडिडेट होंगे जिनका यहाँ पे ट्रांजैक्शन फेल्ड हो चुका होगा जनरल ओबीसी माइनॉरिटी वाले, उनको भी यहाँ पे कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। आपको सिर्फ इतने करने की आ, मतलब करने की आवश्यकता है। अगर आपका ट्रांजैक्शन फेल्ड हुआ है तो सबसे पहले किस वजह से आपका ट्रांजैक्शन फेल्ड हुआ उसको आपको सही कराना है। वो ये कहाँ पे सही होगा, ये आपका जो है बैंक से सही होगा, ठीक है ना। और आपको जो है कॉलेज में अपने कुछ भी जमा करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपका ट्रांजेक्शन फेल्ड हो चुका था, अगर आपने अपने यहाँ पे बैंक से जाके उसको सुधार कर लिया है तो आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। तीस अगस्त या तो उससे पहले पहले आप लोग का पैसा जो है दोबारा आप लोग के अकाउंट में आ जाएगा, ठीक है ना। और जितने भी कैंडिडेट है सबसे पहले आपको ये काम करना है कि देखना है कि आप लोग का जो है करेक्शन विंडो ओपन होता है या फिर नहीं होता है, ठीक है ना। तो अगर आप लोग का करेक्शन विंडो ओपन होता है तो सबसे पहले आपको जो है अपने कॉलेज में विजिट करना है और उनसे जो है बोलना कि सर हमारा जो है करेक्शन विंडो ओपन हो रहा है और हमारे में पहले जो है यहाँ पे करंट स्टेटस में ये वाला रीजन शो कर रहा था, अब हमको जो है अपने करेक्शन पोर्टल में क्या यहाँ पे संशोधन करने की आवश्यकता है, हम यहाँ पे क्या फिल करें जिससे हमारा फॉर्म जो है वेरीफाइड हो, ठीक, ठीक है ना। तो जितने भी कैंडिडेट होंगे अपने फॉर्म में करेक्शन करने से पहले सबसे पहले अपने कॉलेज में विजिट करेंगे और कॉलेज वाले जो आपको बोलेंगे कि यहाँ पे ये फिल करना है, आप लोग जो है वही फिल कीजिएगा और हड़बड़ी में और अपने मन मर्जी के मुताबिक कुछ भी यहाँ पे फिल मत कीजिएगा, ठीक है ना। तो आप सबसे पहले अपने कॉलेज में जाएगा, वहां पे जो वो लोग कहेंगे फिल करने के लिए आप उसको वही फिल कीजिएगा। फिल करने के बाद दोबारा आप लोग जो है अपने फॉर्म को रीचेक कीजिएगा कि कहीं दोबारा कुछ मिस्टेक तो नहीं, मतलब कुछ यहाँ पे गलतियां तो नहीं है, ठीक है ना। जो भी यहाँ पे गलतियां रहेंगी आप उसको जो है सुधार कर लीजिएगा, अपना जो है यहाँ पे फाइनल सबमिट कर लीजिएगा। फाइनल सबमिट करने के बाद हार्ड कॉपी जो है यहाँ पे 30 जुलाई तक किसी भी कीमत पे अपने कॉलेज में जमा कर लीजिएगा, ठीक है ना। अगर ये सब आप, आप काम करते हैं तो 100% आप लोग के फॉर्म को वेरीफाइड किया जाएगा और वेरीफाई वाले कैंडिडेट का पैसा जो है अगस्त में आ जाएगा, ठीक है ना। अब फ्रेंड यहाँ पे बातें करने वाले हैं सेकंड इंस्टॉलमेंट को लेके। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो लगातार और कंटिन्यूअस कमेंट करें कि सर हमारा फॉर्म जो है, कोई कह रहा है कि हमारा फॉर्म मतलब हमारा जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट है यहाँ पे 12 जून को आ गया था, कोई कह रहा है कि हमारा जो है यहाँ पे फर्स्ट इंस्टॉलमेंट जो है 28 जून को आ गया था, बट अभी तक जो है हमारा सेकंड इंस्टॉलमेंट नहीं आया है। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कमेंट कर रहे थे कि सर हमारा जो है यहाँ पे मई में ही फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आया था, बट अभी तक जो है सेकंड इंस्टॉलमेंट नहीं आया, ठीक है ना। तो जितने भी कैंडिडेट है, चाहे आपका फर्स्ट इंस्टॉलमेंट मई में आया था, चाहे 12 जून को आया था, चाहे 28 जून को आया था, ठीक है ना, तो आपको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं, ठीक है ना। आप लोग जो है थोड़ा सा धैर्य और सब मतलब सब्र बना के रखिए। अभी भी मतलब कम से कम यहाँ पे तकरीबन 2 से लेकर 3 महीने मतलब पहले वाले कैंडिडेट जिनका फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आ चुका था उनका अभी तक जो है सेकंड इंस्टॉलमेंट नहीं आया, ठीक है ना। तो अभी किसी भी कैंडिडेट का जो है सेकंड इंस्टॉलमेंट डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया जा रहा है, तो किसी भी कैंडिडेट को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। जितने भी यहाँ पे एससी और एसटी के कैंडिडेट है जिनका अभी तक जो है सेकंड इंस्टॉलमेंट नहीं आया है, मैंने आपको तब भी कहा था कि 15 से लेकर 20 जुलाई तक आप लोग का वेट करना है। 15 से लेकर 20 जुलाई के बीच में आप लोग का होपफुली चांस बनता है कि सेकंड इंस्टॉलमेंट का पैसा आप लोग के अकाउंट में आ जाए, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए आज जो है यहाँ पे 15 जुलाई का डेट है और इस वीक आप लोग जो है इस वीक अपना वेट कीजिए। होपफुली इस वीक जो है आप लोग का पैसा डायरेक्ट या तो डीबीटी के माध्यम से आप लोग के अकाउंट में आ जाए या तो पीएफएमएस पे आप लोग का पैसा जो है सेकंड इंस्टॉलमेंट का शो होना स्टार्ट हो जाए, ठीक है ना। तो कंटिन्यूअस आप लोग जो है पीएफएमएस पे अपना स्टेटस चेक करते रहिए। अगर वहां पे शो नहीं होता है तो गवर्नमेंट जो है क्या मतलब क्या करती है, आधार बेस यानी कि डीबीटी के माध्यम से डायरेक्ट आप लोग का पैसा आप लोग के अकाउंट में ट्रांसफर करती है, ठीक है ना। तो दोनों में से कोई भी यहाँ पे चांस हो सकता है, या तो पीएफएमएस पर शो करे या तो आप लोग का पैसा डायरेक्ट डीबीटी के माध्यम से आप लोग के अकाउंट में आ जाए। तो इस वीक आप लोग जो मतलब वेट कीजिए, होपफुली चांस यही बनता है कि इस वीक आप लोग का जो है सेकंड इंस्टॉलमेंट का पैसा आप लोग के अकाउंट में आ जाए। नहीं आएगा तो आप लोग को क्या करना है, कहाँ मतलब कहाँ पे कंप्लेन दर्ज करनी है, क्या करने की आवश्यकता पड़ेगी, उसके बारे में आपको जो है नेक्स्ट वीडियो में इंफॉर्मेशन दे दिया जाएगा। बट सबसे पहले आप लोग जो है इस वीक वेट कीजिए, ठीक है ना। तो फ्रेंड ये रही कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, में भी आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, वीडियो पसंद आएगी। इसके अलावा कुछ डाउट हो, कुछ प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। वीडियो पसंद आएगी लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and keep watching.